सभी दोस्तों को राम राम। CHANAKYA NITI यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे हरियाणा मंत्रिमंडल 2024 पर। बिल्कुल विस्तार से बात करने वाले मैं डिटेल वीडियो आपके सामने है, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा ही बनेगा, चाहे आप हरियाणा के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर लीजिए। बिल्कुल डिटेल में बताएंगे भाई कौन सा एग्जाम में क्वेश्चन आपके लिए खास हो जाएगा, कौन सा खास नहीं है। तो जो साथी पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पीछे की जानकारी आप देख सकते हैं। भाई हमारा काम ही यहाँ पे फालतू चीज़ें शेयर करना नहीं, आपके काम की बात करना है। नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो बिना देरी किए दोस्तों हम बात कर लेते हैं जो आज की महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाले हमारे लिए। तो पहला प्रश्न बनेगा भाई, नायब सिंह सैनी जो हरियाणा के नए मुख्यमंत्री बने भाई कौन से क्रम के बने हैं, कौन से नंबर के हरियाणा के नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने, पता होगा आपको ग्यारहवें नंबर के। बिल्कुल सीरीज में भाई आपको बतलाया जाएगा कौन से मुख्यमंत्री जो हमारे हरियाणा में बन चुके हैं, पहला कौन सा बना, दूसरा कौन सा बना, ग्यारहवें नंबर का कौन सा बना, आप सभी को पता ही चल चुका है। ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और जो आपके सामने ये चीज़ें करवाई जा रही है, क्यों करवाई जा रही है, ये मत सोचना भाई हरियाणा में एग्ज़ाम नहीं होंगे। एग्ज़ाम ज़रूर होंगे, सिर्फ आपने अपना धैर्य बनाए रखना, धैर्य से थोड़ा स्टडी को समय दीजिए, जो पीछे कमी रही है वो आगे न रहें, ठीक है ना। इतना समय दे दिया आपने पढ़ाई को, थोड़ा और दे दीजिए। विधानसभा इलेक्शन तक तो आपने समय देना पड़ेगा, क्योंकि विधानसभा के पास जाके सारे के सारे काम करेंगे। और ये समय दोस्तों आचार संहिता में पढ़ने का आपका। तो बिना देरी के मुद्दे की बात करते हैं। तो नायब सिंह सैनी के कौन कौन से मंत्रालय हैं भाई, यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, आपसे पूछ सकते हैं भाई वर्तमान में जो आपके हरियाणा के गृह मंत्री कौन है, ठीक है ना भाई, जो आपके होम मिनिस्टर कौन है वर्तमान में हरियाणा के, नायब सिंह सैनी। ये प्रश्न आपके लिए खास हो जाएगा, नोट कर लेना भाई। वर्तमान में हरियाणा के जो आपके गृह मंत्री कौन है, तो आप बताएंगे नायब सिंह सैनी भाई। ये कहाँ से सांसद थे भाई, आपके कुरुक्षेत्र से, ठीक है, कुरुक्षेत्र से ये भाई आपके सांसद थे जो आपके मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है ना। तो ये विधायक नहीं है भाई, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री है जो विधायक नहीं है, सिर्फ क्या भाई सांसद थे और डायरेक्ट क्या किए गए, मुख्यमंत्री बना दिए गए हैं। और ये आने वाला उपचुनाव भाई कहाँ से लड़ने वाले हैं, करनाल से, जहाँ से हमारे पूर्व मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया है और वो आपका संसद का चुनाव लड़ रहे हैं। लोकसभा का चुनाव कहाँ से लड़ रहे हैं, करनाल, करनाल से ही लड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप सभी को पता ही होगी। तो दोस्तों जो भी चीज़ें यहाँ पे हम लेके आते हैं ना, आपके काम की बात करते हैं, ठीक है। तो, तो पीछे की चीज़ें ज़रूर देख लेना भाई, ठीक है। तो आज हम बात करते हैं जो आपके गृह मंत्री हैं नायब सिंह सैनी है। और यहाँ से एक प्रश्न क्या हो जाएगा, सूचना जनसंपर्क जो मंत्रालय किसके पास है भैया, आपका नायब सिंह सैनी के पास है। क्योंकि महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ मैं, कोई सारे के सारे क्वेश्चन नहीं करवा रहा। सूचना जनसंपर्क विभाग किसके पास है, नायब सिंह सैनी। गृह मंत्रालय किसके पास है, नायब सिंह सैनी।
ठीक है ना। एक ये भी पूछ सकते हैं भाई राजस्व आपदा प्रबंधन जो आपका विभाग किसको दिया गया है? नायब सिंह सैनी को दिया गया है, जो हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे महत्वपूर्ण मंत्रालय किसके पास है भाई? नायब सिंह सैनी के पास। विधि एवं विधायिका जो विभाग है भाई ये भी किसके अंडर में आ जाएगा? नायब सिंह सैनी के अंडर में आ जाएगा, ठीक है। ये देख लेना भाई, भाषा एवं संस्कृति, विदेशी सहयोग, न्याय प्रशासन, ठीक है ना, खान एवं भूविज्ञान, सामान्य प्रशासन, ये सारे के सारे मंत्रालय आपके नायब सिंह सैनी के पास हैं। नेक्स्ट आपके हो जाएंगे भाई जो कैबिनेट मंत्री है कंवरपाल। तो कंवरपाल के पास कौन सा मंत्रालय हो जाएगा? कृषि एवं किसान कल्याण। भाई कृषि मंत्री हरियाणा के वर्तमान में कौन हो जाएंगे आपके? कंवरपाल हैं कृषि मंत्री भाई, ठीक है ना। कृषि मंत्री कौन है वर्तमान में? कंवरपाल हैं। पशुपालन डायर जो डायरी मंत्रालय है किसके पास हो जाएगा? पशुपालन डायरी मंत्रालय, मत्स्य पालन ये किसके पास हो जाएंगे? कंवरपाल के पास हो जाएंगे, ठीक है। तो संसदीय मामलों के मंत्रालय के अंदर भाई राज्य प्रभारी जो संसदीय मामलों के कैबिनेट मंत्री कौन बनाए गए? कंवरपाल बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप सभी को पता होना चाहिए। एक ये भी पूछ सकते हैं भाई विरासत एवं पर्यटन विभाग किसके पास है? कंवरपाल के पास है। नेक्स्ट है भाई मूलचंद शर्मा। मूलचंद शर्मा, तो मूलचंद शर्मा भाई कहाँ से विधायक हैं? कोई बताएगा मूलचंद शर्मा कहाँ से विधायक है? ये उद्योग एवं वाणिज्य मंत्रालय इनके पास रखते हैं। श्रम मंत्री भाई आपसे पूछे हरियाणा के कौन है? तो मूलचंद शर्मा है। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री कौन है भाई? उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय पूछे आपसे किसके अंडर में आ जाएंगे? मूलचंद शर्मा के अंडर में आ जाएंगे। चुनावी जो मामले रखे जाते हैं भाई ये सारे के सारे मूलचंद शर्मा के अंडर में रखे जाते हैं। नेक्स्ट है भाई जो आपके रणजीत सिंह, ये भाई इस्तीफा भी दे चुके हैं, आप सभी को पता होगा, कैबिनेट मंत्री बनाए गए थे, लेकिन वर्तमान में भाई जो आपके हिसार से ये सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं, ठीक है ना, ये इस्तीफा दे चुके हैं। तो ये चीज़ें आप सभी को पता होना चाहिए करंट की, ठीक है। करंट में ये कहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं इस्तीफा देके। कितने भाग्यशाली व्यक्ति हैं दोस्तों, निर्दलीय आते हैं इलेक्शन में, ये क्या निर्दलीय जीतते हैं, फिर ये कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करते हैं, फिर ये भाजपा में चले जाते हैं, और आज ये भाजपा को ज्वाइन करके जो लोकसभा का इलेक्शन लड़ रहे हैं हिसार से। और देखो भाई नई सरकार में भी इनको दर्जा दिया गया, बिजली एवं जल मंत्री बना दिया गया था रणजीत सिंह चौ, चौटाला को, ठीक है। तो ये कहाँ से विधायक हैं भैया आपके? रानिया से विधायक है। कहाँ से दोस्तों? रानिया से विधायक बनाए गए हैं। नेक्स्ट है भाई आपके जेपी दलाल। तो जेपी दलाल भाई आपके कहाँ से मंत्री हैं भाई, बताएगा कहाँ से विधायक बने हैं? तो जेपी दलाल भाई वित्त विभाग अपने पास रखते हैं, और नगर ग्राम नियोजन, ठीक है ना भाई, नगर ग्राम नियोजन जो विभाग है किसके पास है? जेपी दलाल के पास। किसके पास है दोस्तों? जेपी दलाल के पास। तो जेपी दलाल के पास कौन कौन से मंत्रालय महत्वपूर्ण है? वित्त विभाग, यानी वित्त मंत्री भाई, वित्त विभाग किसके पास है? जेपी दलाल के पास। पूछ पूछा जा सकता है वित्त विभाग। एक ये पूछ सकते हैं भाई अभिलेखागार, ये किसके पास है? जेपी दलाल के पास है। डॉक्टर बनवारी लाल भाई पब्लिक हेल्थ, ठीक है ना, पब्लिक हेल्थ यानी भाई स्वास्थ्य मंत्री कह सकते हैं। पीडब्ल्यूडी और जो आपकी वास्तुकला है, ठीक है ना, ये मंत्रालय किसको दिए गए हैं? डॉक्टर बनवारी लाल को दिए गए हैं। तो डॉक्टर जो कमल गुप्ता है उनके पास कौन कौन से मंत्रालय होंगे भाई? स्वास्थ्य, ठीक है ना भाई, जो क्या है हेल्थ से संबंधित है, तो स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा और अनुसंधान, आयुष, नागरिक उड्डयन मंत्रालय कौन हो जाएंगे हमारे हरियाणा के? वो आपके डॉक्टर कमल गुप्ता हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे दोस्तों? डॉक्टर कमल गुप्ता। ये सारी की सारी चीज़ें आपको देख लेनी है। नेक्स्ट आता है भाई आपके सामने महत्वपूर्ण है भाई राज्य मंत्री स्वतंत्र जो प्रभार दिए गए हैं, सीमा त्रिखा कहाँ से विधायक है भाई? देखेंगे भाई एकमात्र ये महिला है सीमा त्रिखा, ठीक है ना, जो आपकी क्या बनी है भाई, जो कैबिनेट में इसको दर्जा दिया गया, कौन सा विभाग दिया गया इसको? स्कूल उच्च शिक्षा। तो स्कूल उच्च शिक्षा का दर्जा यानी भाई जो विभाग दिया गया है सीमा त्रिखा को दिया गया, कहाँ से विधायक है कमेंट बॉक्स में बताना। तो नेक्स्ट है महिपाल ढांडा। तो महिपाल ढांडा को विकास एवं पंचायत, विकास एवं पंचायत भाई पंचायत मंत्री हरियाणा में पीछे कौन थे भाई बताएगा कोई? तो महिपाल ढांडा वर्तमान में पंचायत मंत्री है, सहकारिता मंत्री है भाई, ठीक है ना। विकास एवं पंचायत सहकारिता मंत्रालय किसके अंडर में आएगा? महिपाल ढांडा के अंडर में आएगा। तो आगे आता भाई असीम गोयल। असीम गोयल के पास कौन सा मंत्रालय है वर्तमान में? महत्वपूर्ण मंत्रालय दिया गया भाई। परिवहन मंत्री हरियाणा के कौन है? असीम गोयल। कहाँ से विधायक है कमेंट बॉक्स में बताना भाई। असीम गोयल क्या है? परिवहन मंत्री है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय किसके अंडर में आएगा? असीम गोयल के अंडर में आएगा, ठीक है। वर्तमान में भाई असीम गोयल महिला एवं बाल विकास मंत्रालय दिया गया है, परिवहन मंत्री बनाए गए हैं। अभय सिंह भाई सिंचाई मंत्री हैं, जल संसाधन सैनिक अर्धसैनिक कल्याण मंत्री बनाए गए हैं अभय सिंह, ठीक है ना। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जो महत्वपूर्ण है पता ही लग गया आपको। परिवहन मंत्री पूछ सकते हैं, पंचायत मंत्री पूछ सक पूछा जा सकता है, सहकारिता मंत्री पूछा जा सकता है, गृह मंत्री पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो ये मैंने बता ही दिया, सूचना जनसंपर्क पूछा जा सकता है। ये चीज़ें आपको जो महत्वपूर्ण चीज़ें बताई गई हैं ये ज़्यादातर ध्यान दे के चलनी है, ठीक है ना। जो चीज़ें बताई जा रही है सारी की सारी चीज़ें देखनी जरूरी है, ठीक है दोस्तों। हरियाणा ये कुछ भी पूछा जा सकता है, ये मत सोचना क्या नहीं आएगा क्या आएगा, क्योंकि जो महत्वपूर्ण है वो तो हम करवाते ही हैं, लेकिन जो नहीं है वो भी देख लेने हैं भाई, ठीक है। तो सुभाष सुधा भाई आपके जो बनाए गए शहरी स्थानीय निकाय, तो शहरी स्थानीय निकाय मंत्री कौन बनाए गए हैं आपके? सुभाष सुधा। तो सुभाष सुधा आपके क्या बनाए गए हैं? शहरी स्थानीय निकाय, सभी के लिए क्या चाहिए भाई? आवास, यानी सभी को घर देने हैं। शहरी स्थानीय निकाय मंत्री बनाए गए हैं, सभी के लिए घर की व्यवस्था कौन करेंगे? सुभाष सुधा।
विशंबर भाई, विशंबर सिंह सामाजिक न्याय अधिकारिता एस सी एस टी के जो विभाग के मंत्रालय दिए गए हैं भाई किसके अंडर में आएंगे? विशंबर सिंह के अंडर में आएंगे। जो आपके अंत्योदय परिवार योजना है वो जो मंत्रालय दिया गया किसको दिया गया? विशंबर सिंह को भाई, ठीक है ना। बड़ा महत्वपूर्ण मंत्रालय अंत्योदय, ठीक है ना। सेवा का एक जो मौका दिया गया किसको दिया गया इसके अंडर? विशंबर सिंह को दिया गया। पूछा जा सकता है लेखन सामग्री यानी मुद्रण एवं लेखन सामग्री का मंत्रालय किसको दिया गया है? विशंबर सिंह को दिया गया है। संजय सिंह को भी परिवहन, तो संजय सिंह को बनाया गया भाई, तो आपका क्या पर्यावरण मंत्री, यानी पर्यावरण मंत्री भाई आपका संजय सिंह हो जाएगा। वन एवं वन्य जीव मंत्री भाई, खेल मंत्री हरियाणा के इंपॉर्टेंट है भाई, खेल मंत्री जो पीछे आपके अनिल विज थे भाई, ठीक है ना। क्या अनिल विज वर्तमान की कैबिनेट में क्या भाई हिस्सा नहीं है। संजय सिंह खेल मंत्री है, पर्यावरण मंत्री है, वन एवं वन्य जीव मंत्रालय इसको दिया गया है। ये चीज़ें देख लेना भाई, महत्वपूर्ण है आपके लिए। तो नेक्स्ट आता है आपका जो देवेंद्र बबली का विभाग महिपाल ढांडा को दिया गया है। ये चीज़ें हमने देखनी नहीं है, लेकिन जो पीछे की विभाग थे भाई किसको क्या दिया गया था ये भी एक बार देख लेना, क्या पता हरियाणा दोस्तों आपसे क्या पूछ ले, ठीक है। तो ये जानकारी थी। नेक्स्ट जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी आपका सवाल रहा जरूर पूछिए भाई। मिलेंगे नेक्स्ट जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ये वीडियो देखी।